नमस्कार दोस्तों स्वागता आपका। दोस्तों आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि फिल्म जुंड अपने पहले बिन बॉक्स ओपिस पर कितना क्लेक्शन कर सकती है। इसका प्रेडिक्शन किया है अलंकि जो फाइनल डिबोर्ड हो कल सुबतर पता चलेगी तो फाइनल डिबोर्ड में आपको कल सुबह बताऊंगा कि जुन तरम ने अपने पहले दिन बॉक्स ओपिस पर कितना कमाल किया साथ दोस्तों आपको भी बताने जा रहा हूँ मैं कि फिल्म जुन को कैसी किर्टिक्स के दौरा डेटिंग्स मिली है और दर्शको का कैसे रियेक्शन्स फिल्म के परती देखने को मिल रहा है तो सबसे पहले मैं आपको एक और जान देदू कि माना एक अमिता बच्चन का एक परमोशनल वीडियो एक परमोशनल टीजर फिल्म के मेकर्स दुवारा टी स्रीज में जारी किया गया जिसमें माना एक अमिता बच्चन अपनी यूनिक इस्टाइल में फिल्म के बारे में बता रहे हैं और यह भी कहरे हैं कि यह जुन नहीं है यह टीम है और क्यों आपको आपनी फिल्म देखनी चाहिए इसके बारे में माना एक अमिता बच्चन का एक जबर्दस से अंदार प्रमोशनल वीडियो टी स्रीज पर जारी किया गया अगर आपने नहीं देखा है तो आप देख लीजिए आपको बड़ा अच्छा लगेगा अमिता बच्चन का अंदा नागराज मंजूले नहीं फिल्म को लिखा भी है प्रोडूस भी किया डेर्क्ट ही है और दोस्तों कमाल के जीनियस परसन नागराज मंजूले इससे पहले शेराज जैसी कलासिकल हीट फिल्म बना चुके है और वहीं जागू फिर से उन्होंने जुन्द में जागरत कर दि कई लॉक कर बोल् 디자 ór आपको करेंस तो हुआ होते हैं कि आपकी दिनों के बाद मेने ऊन्द कर जाते है Rainbow तालिया बजाएंगे इतनी अच्छी फिल्म ही है, सुपर बै, एक्सिलेंट, अब दोस्तों आपको बदा दो कि इस फिल्म को सभी क्रिटिक्स ने अच्छे रिवीज दिये, ज्यादा तर क्रिटिक्स ने बहुत ही अच्छे रिवीज दिये, दोस्तों चाहिए वो टाइम रशता है, जो फिल्म को समय कहते हैं, सबीन आये करीब 3 स्टार से 4 & 5 स्टार τक फिल्म को रेवीद दिये, तो दोस्तों पिलिम की करीब 3 & 5 स्टार है, जै क्या मेरा ही मानना है कि इस फिल्म को कम से कम 4 स्टार में मिलना चाहिए वास्ता में हाई बहुत वजब अगर आप में नहीं देखिए तो प्लीज में चुकिएगा ये फिल्म आप जरूर देखिएगा दोस्तों आप मैं बताने जा रहा हूँ कि फिल्म जुन्द अपने पहले दिन बॉक्स ऑफिस पर करीब कितना कलेक्शन कर सकती है तो दोस्तों म जाजा नहीं मिले और और सी इसकी बात करें तो करीब 400 के करीब स्क्रीन से जुन्द फिल्म को मिले तो कम स्क्रीन से मिलने के बावजूद एक अनुमान के उसार जुन्द कम से कम आज 3 क्रोड रुपे का नेट कलेक्शन बहरत में कर सकती है अब दोस्तों इसका जो एक्जक नहीं आ रहा है और दोस्तों जैसा कि मैंने बता है कि फिल्म बहुत अच्छी है तो फिल्म को पॉजिटिव डिवूच मिल दे हैं तो इसके कारण क्या हुआ है कि कल का कलेक्शन जिरूर बढ़ेगा कल बढ़ने वाला है और जाथ दोस्तों आपको भी होता दू कि इस फिल को हलिडे है तो संडेको फिल्म के कलेक्शन में बहुत ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिलेगा क्योंकि सिनेमा और जो भी दरसल फिल्म देखके आ रहे हैं उनका जो रीक्शन पूछती है तो एक इवर्ड होता है एक्सिलेंट सुपर माइंड ब्लॉविंग मतलब उन्हों का संगीत भी बहुत ही जबर देस्ते है फिल्म का इसके बले शांदार है डायलोग शांदार है मतलब फिल्म अच्छी है तो सबको देखनी चाहिए तो फिल्म का कलेक्शन बढ़ना है दोस्तों आज के वीडियो में आपको फिल्म जूंड का फश्ट डे का जो जानकरी कैसे लगी आप कमेंट करके वसे बताइएगा साथ ही दोस्तों अगर चैनल को पर सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज जरू कर लीजिएगा नहीं वाग टेक केर